नमस्कार। आज मैं फिर एक क्राइम का इंसिडेंट लेकर आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। जैसा कि मैंने कल बताया था कि मैंने एक जनवरी 2019 को डीआईजी के पद पर पदभार ग्रहण कर लिया था और 8 तारीख को मैं बरेली रेंज का डीआईजी हो गया था। मैंने ये भी बताया था कि इस बीच में जो इम्पोर्टेंट क्राइम के इंसिडेंट्स हुए मेरे चारों ज़िलों में, मैं उनका जिक्र करूँगा। हालांकि इसमें मेरा कोई सीधा दखल नहीं है, संबंधित ज़िले के एसएसपी ही इस इन सारे क्राइम को उन्होंने हैंडल किया। लेकिन अगर कोई बात कहीं पर ऐसी आई जिसमें मेरी आवश्यकता है तो मैंने ज़रूर उनको सपोर्ट किया उस तरह के टेक्निकल मामलों में। <clears throat> ऐसा ही एक वाक़या हुआ 5 अक्टूबर 2019 को। कस्बा भूता है, शहर से लगा हुआ, और वहाँ पर जो कस्बा भूता के ही रहने वाले घर के जो कार्यकर्ता थे, सो करता धरता थे, बड़े थे, श्री बाबू राम जी, वो 5 अक्टूबर 2019 को घर से कब गए कोई बता नहीं पाया और पूरी रात घर नहीं लौटे। <clears throat> बाबूराम के लड़के विमल ने 6 अक्टूबर को थाना भूता में जाके ये बात बताई कि मेरे पिताजी सामान्य रूप से खेत पर जाते हैं, लेकिन वो कब गए, खाना खा लिया था उन्होंने, बाहर सो रहे थे, उसके बाद कब वो निकल के गए ये पता नहीं, लेकिन हम लोगों ने तलाश कर लिया पूरे कस्बे में, सभी रिश्तेदारों में, लेकिन वो यहाँ पर नहीं है। वो घर से कब निकले, किसके साथ निकले और किसके कहाँ गए, इस बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है घर में। पुलिस ने कहा कि चलिए पहले आप भी तलाशिए और हम भी तलाशते हैं, अगर नहीं मिलते हैं तो इसकी एफआईआर हम कर देंगे। मैं बहुत पहले बता चुका हूँ कि पुलिस हमेशा एफआईआर लिखने में रजिस्ट करती है। उसको लगता है मुझे मेहनत करनी पड़ेगी, लिखना पड़ेगा, प्रिंट आउट देना पड़ेगा, जीडी में एंट्री करनी पड़ेगी, आई हो जाएगा, तरह तरह की फितरत उनके दिमाग में रहती है। लेकिन इस बार उन्होंने कहा कि चलिए हम भी चलते हैं, आप भी चलें, और हम लोग ढूंढते हैं, अगर नहीं मिलते हैं तो हम एफआईआर कर देंगे। पुलिस बाबूराम जी के घर गई, वहाँ उनकी पत्नी और बेटी मौजूद थे, बेटा पुलिस के साथ घर पर गया था। पत्नी ने बताया कि 5 अक्टूबर को वो सवेरे ही, वो सवेरे यानी पत्नी उनकी सवेरे ही खेतों में चली गई थी, पति साथ में नहीं गए थे। उन्होंने कहा था तुम चलो, मैं दोपहर बाद आऊँगा, जब मैं वहाँ पहुँचूँगा तो तुम वापस घर आ जाना। बेटी माधुरी ने बताया कि खाना खाने के बाद पिताजी चले गए थे, मुझे पता नहीं वो कब निकले, न उन्होंने मुझे बताया था। वो कब मैं भीतर थी, वो बाहर ही सो रहे थे खटिया पर और किस बीच में वो निकल गए, किसके साथ निकल गए, मुझे नहीं पता। सात तारीख को सवेरे पूरा कस्बा थाने पर इकट्ठा हो गया। चूँकि कस्बे की बात थी, बाबूराम निर्विवाद व्यक्ति था और सब उसकी इज्जत करते थे। वो मिल नहीं रहा था तो पूरा कस्बा थाने भूता पर इकट्ठा हुआ। <clears throat> उनमें काफ़ी रोष था और उन्होंने कहा कि अभी तक कुछ पता नहीं लगा है और दो दिन हो गए हैं, पुलिस भी कुछ नहीं कर रही है। पुलिस कम से कम खेतों में तलाश कर सकती थी कि हो सकता है पत्नी वापस आ गई हो, ये बाद में पहुँचे हों और उनके साथ कोई घटना हो गई हो। ये भी हो सकता है कि खेतों में कहीं किसी जहरीले जानवर ने उनको काट लिया हो और उन्हें बोलने तक का मौका न मिला हो। <clears throat> तुरंत सब लोगों ने, पुलिस तो बला टालने की कोशिश हमेशा करती है कि भीड़ को हटाने के लिए उन्होंने कहा कि चलिए आप लोग भी चलिए, हम भी चलते हैं। सबसे पहले बाबूराम के खेत की पूरी हम तलाशी लेंगे, पूरी कॉम्बिंग करेंगे ताकि एक शंका मन से चली जाए कि पुलिस ने कॉम्बिंग नहीं की, ढूंढा नहीं। <clears throat> पुलिस के साथ काफ़ी लोग बाबूराम के खेत की तरफ चले गए। <clears throat> दिन का समय था, गन्ने की कॉम्बिंग शुरू हुई। बाबूराम का खेत पूरा पब्लिक के, पुलिस के लोगों ने एक तरफ से एक तरफ तक उसको देख लिया। उसमें कहीं भी बाबूराम के बारे में कोई सुराग या कोई बात नहीं थी। इसी बीच में आसपास हल्ला हो गया कि पुलिस और पब्लिक के लोग खेतों की तलाशी ले रहे हैं। तो जिसका जिसका खेत था वो भी सब पहुंच गए कि भाई पता नहीं किसके खेत में घुस जाएं, पुलिस घुसेगी, सौ लोग घुसेंगे, गन्ने का नुकसान होगा, तोड़ देगी, पैर से दबा देगी, रास्ता ढूंढने के लिए या रास्ता बनाने के लिए गन्ने के पेड़ों को उखाड़ भी दिया जाता है, चाहे वो पुलिस के लोग हों चाहे पब्लिक के लोग हों। लेकिन पब्लिक को ये लगा कि पुलिस घुसी है, हमारे गन्ने का नुकसान करेगी। सब अपने अपने खेतों के पास आ गए एक घंटे में। इसी बीच एक घंटे बाद शोर हुआ मलपुरा के पास। रियाजुल ने ज़ोर ज़ोर से शोर मचाया कि साहब मेरे खेत में एक डेड बॉडी पड़ी है। रियाजुल भी किसान था, उसका भी गन्ने का खेत था, बाबूराम के गन्ने के खेत से थोड़ा दूर <clears throat> एक वहाँ पर बाग है, बाग में, बाग के बगल में उसका खेत था। सारी पब्लिक और पुलिस उस तरफ टूट पड़ी। पब्लिक और पुलिस दोनों ने पहचान लिया कि ये शव बाबू राम का ही है। मौके पर पंचायतनामा किया गया। बाबू राम के शरीर पर गोलियों के निशान थे।
लोगों को ने, सभी लोगों ने, पब्लिक के लोग जो गए थे वो उन्होंने भी देखा और सब के दिमाग में एक ही सवाल था कि ऐसी रंजिश किसी से नहीं है बाबूराम की जो गोली मारकर हत्या करे, और वो भी खेतों में ले आकर इधर रियाजुल के खेत में मारे। और ये भी वहाँ पर देखने से पता लग गया था कि खेत के बाहर गोली मारी गई, बाद में इसको खेत में बीच में फेंक दिया गया। <clears throat> पंचायतनामा करके बॉडी पोस्टमार्टम के लिए भेज दी गई। शाम तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई। Cause of death due to antemortem bullet injuries, gunshot injuries. तय हो गया कि बाबूराम की हत्या हो, हो गई है। बिमल तुरंत थाने पर पहुंचा और उसने क्राइम नंबर दो सौ सत्तासी बटे सत्रह धारा तीन सौ दो यानी हत्या में एक एफआईआर दर्ज करा दी। <clears throat> जब पीएम के बाद शव घर पर अंतिम संस्कार के लिए लाया गया तो गांव के कस्बे के बहुत ढेर सारे लोग वहां इकट्ठा हुए। सब लोगों में आ, कोई कानून व्यवस्था की स्थिति तो नहीं उत्पन्न हुई, लेकिन रोष बहुत ज़्यादा था कि आखिर किसने मारा होगा, कौन ऐसा आदमी जिसने बाबूराम की हत्या की है। और गांव की कोई बात होती तो सबको पता लगती। बाबूराम की रंजिश जाहिरा तौर पर गांव में किसी से नहीं थी, उस कस्बे में किसी से नहीं थी। एसएसपी शैलेश पांडे उस समय बरेली में थे और उन्होंने तुरंत क्राइम ब्रांच वालों की एसपीआरए की मीटिंग बुलवाई और तीन चार टीमें बनाने को कहा। <clears throat> एसपी ग्रामीण संसार सिंह की टीम को ये कहा गया कि आप ग्राउंड लेवल पे इंफॉर्मेशन इकट्ठा करिए कि हो सकता है ऐसी कोई बात जो पब्लिक की नॉलेज में ना हो, कोई ऐसी किसी से रंजिश, दिल पे लेने वाली जो रंजिश कही जाती है, कोई बात किसी ने कही हो, इन्होंने कही हो, किसी ने दिल पे ले लिया हो और यह हत्या हो गई हो। <clears throat> एक टीम एएसपी अभिषेक वर्मा, नया लड़का आईपीएस आया था, उसके नेतृत्व में लगाई गई कि आप यहाँ पर जो डंप डाटा है इस घटनास्थल का और उसके घर का, वो ले लीजिए और सर्विलांस के लिए और क्या-क्या नंबरों की ज़रूरत है उसका भी पता करके। और देखिए, मैंने आपको पहले कई बार बताया है कि डंप डाटा के एनालिसिस में चार पाँच दिन का समय लगता है। सभी कंपनियां जो मोबाइल कंपनियां हैं अलग-अलग फॉर्मेट में भेजती हैं। जब वो यहाँ आ जाता है सॉफ्टवेयर में उसको एक फॉर्मेट में किया जाता है, फिर उसमें से कॉमन नंबर ढूंढे जाते हैं। तीसरी टीम एसपी क्राइम रमेश भारती की बनाई गई और उनसे कहा गया कि आसपास के इलाके, चूँकि गोली मारी गई थी तो आसपास के इलाके में जो बैड करेक्टर हैं, जो सक्रिय अपराधी हैं, हो सकता है हिस्ट्री शीटर भी हों, इनके इनसे सबसे बातचीत करके अगर इनका किसी पे शक है तो इनका नंबर लेके सीडीआर निकाल के ये पता करिए कि ये किसी प्रोफेशनल अपराधी का काम है। वो भी अपने काम में लग गए। <clears throat> लेकिन एक सप्ताह से ज़्यादा हो गया, पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगा और विवेचना अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई।
सात आठ दिन बाद फिर एसएसपी ने रिव्यू किया होगा और ये कहा भाई कि ऐसी हत्या हुई है, जघन्य हत्या हुई है, कारण कोई पता लग नहीं रहा है, तो खुलना है इसको। अब आप ऐसा करिए कि इसमें नंबर को लिसनिंग पे ले लीजिए, जो भी इसमें संभावित लोग हों या जो भी समझ में आ रहा हो उनको लिसनिंग पे लीजिए। वहाँ मौजूद टीम ने कहा कि साहब इसका जो लड़का है विमल, पता नहीं क्यों हम लोगों को उस पर शक हो रहा है, वो ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ी दिखा रहा था, वो बार बार थाने पे जा रहा था, लोगों से कह रहा था, लोगों से कहला रहा था। तो ऐसा हो कि हम पहले घर वालों में लड़का लड़की दोनों का नंबर ले लेंगे, अगर ऐसा कुछ लड़के की जानकारी में है तो लड़का या लड़की किसी न किसी को ज़रूर बता देंगे। <clears throat> दोनों का मोबाइल कॉल सुनने के लिए सर्विलांस पर ले लिया गया। जैसा कि मैंने बताया कि पर्पज़ ये था कि लड़के के बारे में, लड़के पर चूँकि शक था सबको, तो लड़के के बारे में ज़्यादा जानकारी मिल सके, इसलिए ये नंबर सर्विलांस पर लिए गए। दोनों के नंबर लग गए। पहले सीडीआर निकाली गई तो उसमें एक बहुत ही इर्रेगुलर सी बात या बहुत अलग सी बात नोटिस की गई माधुरी के सीडीआर में कि एक नंबर से वो बहुत रात रात तक बात करती थी। वहीं ये डिसाइड किया गया कि पहले इसी को जिससे बात करती हैं, करती रहती है, उसको उठा लेते हैं, फिर नंबर लगवाते हैं। लेकिन वहाँ पर इंटरवीन किया सर्विलांस के लोगों ने कि साहब हम लोगों का ये तजुर्बा है कि एक बार हम किसी को उठा लेते हैं तो उससे रिलेटेड सारे लोग अपने फ़ोन बंद कर लेते हैं या नंबर बदल देते हैं, और फिर हमें आठ दस दिन का समय लगेगा नया नंबर निकलवाना, उसको लगाना, फिर लोकेट करना, लोकेट करके उठाना, फिर पूछताछ करना। ये तय पाया गया कि अभी हम दोनों नंबरों को पैरेलल पर लिसनिंग के लिए सर्विलांस पर लगा लेते हैं, दोनों की कॉल सुनते हैं। अगर कॉल में सामान्य बात रात में आ रही है, कोई बात नहीं आ रही है, तो फिर दूसरे पॉसिबिलिटीज़ को हम तलाश करेंगे। इस बीच में एसपी क्राइम ने भी कुछ नंबर निकाले, कुछ वहाँ के नोन अपराधी थे, और कहा कि साहब जब लगा ही रहे हैं तो इनको भी लगा लीजिए, हो सकता है हमारे काम की कोई बात निकल आए। सारे नंबर लगा दिए गए। <clears throat> घटना के दस दिन बाद सोलह तारीख को ये नंबर लगाए गए। पहले तो ये होता रहा कि कुछ न कुछ पता लग जाएगा, जरजोरू ज़मीन तीनों पर बातचीत की गई, तीनों को टटोला गया, लेकिन कुछ नहीं निकला। दस दिन बाद फिर ये जब डिसाइड हुआ रिव्यू होने के बाद कि भाई अब कुछ नहीं निकल रहा है, अब इस नंबरों को सुना जाए। और सत्रह को ये सोलह को ये लगाए गए, सत्रह को एक अजीबोगरीब कॉल पकड़ गई। बात मृतक बाबूराम की बेटी और एक व्यक्ति से हो रही थी।
वो व्यक्ति माधुरी से, लड़की से पूछ रहा था कि पुलिस ने कुछ पूछा अभी तक तुमसे कि नहीं। माधुरी का जवाब था, अरे अब तो दस दिन हो गए हैं, कुछ पूछना होता तो पहले ही पूछ लेते, अब चिंता की कोई बात नहीं है। जो ये शब्द था कि अब चिंता की कोई बात नहीं है, ये बहुत इसके गहरे मायने थे। फौरन आदेश किया गया कि इन दोनों को क्राइम ब्रांच ले चला जाए, पूछा जाए कि चिंता की कोई बात नहीं है, पूछताछ हुई कि नहीं हुई, और क्यों कहा गया कि दस दिन हो गई, होनी होती तो पहले हो जाती, अब क्या पूछताछ करेगी पुलिस। दोनों क्राइम ब्रांच में आ गए। लड़के का नाम पता किया गया तो उसका नाम पता लगा प्रदीप सन ऑफ रामकृष्ण, ग्राम मुड़िया हुलास, थाना बरखेड़ा, पीलीभीत। पास में ही है, जिला पीलीभीत जरूर है, लेकिन ये दोनों इलाके आस ही पास के हैं। <clears throat> प्रदीप से पहले पूछताछ शुरू हुई और सत्यवादी नियमावली के अंतिम अध्याय तक पूछताछ की गई, लेकिन वो एक भी शब्द अपने मुंह से नहीं निकाला उसने, बिल्कुल नहीं टूटा। और ये बहुत उस समय जब अंदाज हो कि अब ज़रूर कुछ न कुछ मिल जाएगा, ये प्रिजम्पशन हो कि हम सक्सेसफुल हो जाएंगे, और फिर कुछ नहीं मिलता है तो फिर थोड़ा सा मनोस्थिति बहुत अच्छी नहीं रहती पूछताछ करने वालों की या टीम की। ये हुआ कि ठीक है, उसने बताया कि हाँ साहब वो ऐसे ही था और शक पे पुलिस सबसे पूछती है, मैं उनकी लड़की हूँ, इसलिए इन्होंने पूछ लिया कि पूछताछ पुलिस ने तुमसे कुछ पूछा कि नहीं पूछा। फिर ये हुआ कि लड़की से बात करो, हो सकता है ये टूट जाए, ये कुछ बता दे। और लड़के सी लड़की से यानी माधुरी से जैसे ही पूछताछ शुरू हुई, नियमावली के पहले अध्याय में ही वो टूट गई। फिर उसने पूरा किस्सा बयान किया। उसने कहा उसका और प्रदीप का प्रेम प्रसंग बहुत दिनों से चल रहा है। एक दिन जब घर में माता पिताजी और भाई नहीं थे तो टेलीफोन करके उसने प्रदीप को बुलवा लिया। प्रदीप भी आ गया। ये घर के भीतर कुछ बातचीत कर ही रहे थे, तब तक अचानक अपने शेड्यूल से पहले माताजी आ गईं। माताजी के घर में घुसते ही प्रदीप ने मोटरसाइकिल स्टार्ट की और भाग गया। गुस्से में माधुरी की माँ यानी बाबूराम की पत्नी भीतर गईं। उन्होंने माधुरी को बहुत भला बुरा कहा और कहा कि इसका नाम बताओ, कौन है ये, अभी मैं इसके घर जाऊंगी, पापा को लेके जाऊंगी, कैसे इसकी हिम्मत पड़ी, तुम अकेली हो घर में और ये भीतर कैसे आ गया। क्योंकि वो बराबर यही कहती रही कि मैं नहीं जानती, वो तो पता नहीं कहाँ से पूछते पूछते भीतर आ गया, मैं मना कर रही थी लेकिन वो मान नहीं रहा था। फिर उसके बाद जब तुम आई हो यानी मम्मी आई हैं तब वो भागा है। <clears throat> उसका नाम पता माधुरी ने बताया नहीं। तमाम धमकाया उसकी माँ ने, तमाम कहा, लेकिन उसने पता नहीं बताया। <clears throat> पिताजी जैसे ही घर आए, माँ ने पूरी बात बताई कि इस तरह से एक लड़का था, भीतर था, मैं आई हूँ तो भागा है वो मोटरसाइकिल से। माँ कम पढ़ी लिखी थी, मोटरसाइकिल के बारे में, नंबर के बारे में वो नहीं बता सकी। पिता ने पूछा कि कौन था और पिता ने फिर मारपीट शुरू की माधुरी से कि तुम्हें नाम बताना ही पड़ेगा, ऐसे कोई कैसे भीतर घुस आएगा, तुम जानती हो। लेकिन माधुरी ने कुछ नहीं बताया। बहुत ज़्यादा जब उस पर दबाव माँ बाप का पड़ा, तब तो भाई भी आ गया। जब बहुत दबाव पड़ा तो उसने एक झूठा नाम बता दिया और पता भी गांव से बहुत दूर का बता दिया। फ़िलहाल तब तक के लिए लोग ठंडे हो गए। शाम को खाना पीना सब लोगों ने खाया। सवेरे बाबूराम ने अपने बेटे विमल से कहा कि तुम उस गांव में चले जाओ, गांव के प्रधान से या किसी सम्मानित आदमी से, एक दो लोग जो इनकी भी बिरादरी के थे उनसे कहा कि उनसे मिल के ये पूछो कि ये लड़का कौन है, क्या करता है, क्या इसका व्यवसाय है, कौन लोग हैं और यहाँ तक कैसे पहुँच गया। <clears throat> विमल ने दिन भर सारी तहकीकात की, प्रधान से मिलकर, जिम्मेदार लोगों से मिलकर, लेकिन शाम को वो बैरंग वापस आ गया। उसने आके बताया कि इस नाम का कोई लड़का इस गांव में नहीं रहता है। फिर माधुरी की पिटाई, पिटाई क्या होगी, माँ उसको धमकाया और उसके साथ धक्का मुक्की की, थप्पड़ मारे कि तुम सही सही क्यों नहीं बता रही हो। तो उसने कहा हमको उसने यही गांव का नाम बताया है। बोले झूठ बात है, तुम सही सही नाम उसका सही सही पता बताओ, दूसरा बाहर का कोई आदमी कैसे अचानक घुस आएगा भीतर। लेकिन उसने नाम नहीं बताया। बार बार वो शायद ये नाम था, शायद वो नाम था, शायद इस गांव का था, शायद उस गांव का था। माँ बाप भी तब तक समझ रहे थे, समझ गए थे कि ये सही नाम पता नहीं बता रही है। और रात में वो चुपचाप सारी दिन भर का सारा डेवलपमेंट प्रदीप को बता दिया करती थी माधुरी कि आज ये हुआ, आज ये हुआ, आज ऐसे हुआ, आज वैसे हुआ। और उसने बताया कि आज मुझे बहुत मारा और मैंने नाम नहीं लिया, मेरी चाहे बोटी बोटी कट जाती मैं तुम्हारा नाम नहीं ले सकती थी। इस तरह की कोई बात उसने की होगी। लेकिन माँ बाप की नज़र और भाई की नज़र भी उस पर थी। तो वो ये कहती थी बहुत ज़्यादा बात नहीं कर पाऊँगी, फ़िलहाल यही बात है। अगले दिन सुबह माँ बाप नाराज़ थे ही। माँ बाप, माधुरी और विमल सबकी उपस्थिति में बाबूराम ने कहा कि मैंने ये डिसाइड किया है कि मैंने ये डिसाइड किया है कि मैं सारा सामान सारा प्रॉपर्टी अपनी और मकान सब बेटे को मैं लिख दूँगा, उसकी रजिस्ट्री कर दूँगा। और फिर हम देखते हैं कि तुम तुम सही बताती हो कि नहीं बताती हो। क्योंकि मेरे मरने मरने के बाद फिर तुम्हें ना एक इंच ज़मीन मिलेगी और ना ही मकान में कोई हिस्सा मिलेगा। ये बात सुन के फिर माधुरी घबरा गई और भाग के उसने बाहर से कहीं से प्रदीप को बताया कि अब वो ये ये कह रहे हैं। उसके ठीक अगले दिन हमारे ख्याल से ये छः अक्टूबर, चार या पाँच अक्टूबर को एक स्थानीय वकील को लेके बाबूराम घर पर आया। उन्होंने बुलवाया, वकील साहब आ गए और ऊँची ऊँची आवाज़ में अपनी पत्नी, बच्चों और माधुरी के सामने उन्होंने कहा कि वकील साहब क्या क्या कागज़ तहसील से लाना होगा, आप बता दीजिए, मैं कागज़ निकलवा के लाता हूँ और हमारी आ, हम सारी रजिस्ट्री अपने बेटे के नाम कराएंगे, मकान की भी, ज़मीन की भी, सब हम करा देंगे ताकि बाद का कोई झगड़ा रह ही न जाए। <clears throat> तो प्रदीप ने कहा कि फिर ये भाग के गई बाहर और इसने बताया कि देखो अब बहुत ज़्यादा हो गया है, आज वकील भी आ गया था, दो तीन दिन में कागज़, उसने कहा है कितने दिन में निकल जाएगा तहसील से कागज़, उसने कहा दो तीन दिन में निकल जाएगा। तीन दिन बाद जब वो सारी प्रॉपर्टी उनको लिख देगी, लिख देंगे तो फिर मैं तो घर में लावारिस की तरह हो जाऊंगी, वैसे ही इतनी मारपीट कर रहे हैं, कल को ये मार के बाहर कर देंगे, निकाल देंगे, तो मेरा तो कुछ रहेगा नहीं। प्रदीप ने पूछा क्या चाहती हो? उन्होंने कहा बाप को, यानी मेरे पिताजी को, यानी बाबूराम को हर हाल में कल परसों से पहले मार दो। और उसने बताया कि जैसे ही तुम मार दोगे तो सारी प्रॉपर्टी मेरे और मेरे भाई के नाम आ जाएगी, आधी आधी दोनों के पास आ जाएगी, हम अपने हिस्से की बेच देंगे और बहुत पैसा मिलेगा। प्रॉपर्टी काफ़ी थी। हम लोग शहर जाकर यानी बरेली में जाके कोई बड़ा मकान खरीदेंगे और इत्मीनान से वहाँ रहेंगे। ये बात प्रदीप की भी समझ में आ गई। प्रदीप ने कहा अच्छा ठीक है, हम आ, देखते हैं कि हम इसको कैसे करते हैं। उन्होंने कहा नहीं कैसे नहीं करना है, दो दिन ही का टाइम है, क्योंकि जैसे ही पिताजी हमारे कागज़ लेके आए वो सब भाई के नाम रजिस्ट्री हो जाएगा।
इस बीच में बाबूराम ने दो एक जगह कोशिश भी की। उसको लग गया कि वो आदमी जो लड़का जो आया था, कुछ इसमें गड़बड़ है तो इसकी शादी कर दी जाए तो ये सब मामला ख़त्म हो जाएगा। गाँव में या शहर में भी अक्सर जब माँ बाप को ये पता लग, लगता है कि लड़की थोड़ा सा बहकी है या दाएँ बाएँ हुई है तो वो फर्स्ट प्रायोरिटी उनकी होती है कि जल्दी से शादी करके इसकी विदा कर दो, तब फिर कोई दिक्कत नहीं होगी और चीज़ों को ये पहले की चीज़ों को धीरे धीरे भूल जाएगी। ऐसा अभी भी समाज में और नब्बे प्रतिशत यही रवायत है, नब्बे प्रतिशत यही कहानी है। जिन दो जगह शादी की बात बाबूराम ने चलाई, माधुरी ने ही मना कर दिया। माधुरी ने कहा कि ये टूटे फूटे लोग हैं, ये मेरा ही खर्चा नहीं उठा पाएंगे, ये लड़का कुछ नहीं करता है और किसानी के पैसे से कितना हमको खिला पाएगा। और दोनों शादियां माधुरी ने खुद मना कर दी कि मैं ये शादी नहीं करूँगी। फिर अगले ही दिन प्रदीप ने फिर रात में फ़ोन करके बताया कि मैंने सब बात कर ली है, कल ही तुम्हारे बाप का काम तमाम कर देंगे, वरना सच में हम लोगों का बहुत नुकसान हो जाएगा। और ये हर हाल में जितना पिछले दस दिनों से पंद्रह दिनों से तुम बता रही हो, ये हर हाल में बिमल को सारी प्रॉपर्टी लिख देगा, दे देगा। पाँच अक्टूबर को प्रदीप और उसका दोस्त सुरेंद्र पाल सिंह ये दिन में बाबूराम के यहाँ मोटरसाइकिल से गए। बाबूराम खाना खा के बाहर चारपाई पर लेटा हुआ था। बाबूराम से सुरेंद्र ने कहा कि हम लोग गन्ना विभाग से आए हैं, तुम्हारे गन्ने के खेत का सर्वे होना है, चल के अपने खेत का सर्वे करा दो ताकि पर्ची वर्ची कटने में कोई दिक्कत न हो। बाबूराम तुरंत तैयार हो गया, हर साल की बात थी, वो तुरंत तैयार हो गया और उन्होंने कहा कि आइए हम मोटरसाइकिल से चलते हैं, पैदल कब तक चलेंगे। प्रदीप मोटरसाइकिल चला रहा था, बाबूराम बीच में बैठा था, सुरेंद्र पीछे बैठा था। ये वहाँ से इसके खेत की तरफ चले। थोड़ा सा लंबा रास्ता लिया उन्होंने, उसको बताते वो ताकि वो शक न करे कि इधर से चले चलते हैं तो ज़्यादा अच्छा रास्ता है। जैसे ही रियजुल के खेत के पास पहुँचे, मोटरसाइकिल प्रदीप ने रोक दी। कुछ उसमें खराबी का बहाना बनाकर या कोई और बहाना बनाकर वहाँ रोक दी और किसी बहाने से बाबूराम को भी उतार लिया। थोड़ी देर बातचीत करते करते कितना है, कैसा है, पिछली बार की पर्ची कितनी कटी थी, कितना भेजा था मिल में तुमने, इस तरह की बातें करते करते और प्रदीप ने बाबूराम को गोली मार दी। बाबूराम ज़मीन पर गिर पड़ा।
फिर सुरेंद्र और प्रदीप ने मिलकर उसकी बॉडी को रियाजुल के खेत के बीच में ले जाकर फेंक दिया और वहाँ से निकल लिए। निकलने के बाद वो सीधे माधुरी के पास पहुँचे और माधुरी से कहा कि अभी दो घंटे में पता लग जाएगा तुमको भी, परेशान मत होना, मैंने काम कर दिया है। और उसके बाद फिर वो लोग अपने यहाँ चले गए। जब ये पूरी बात बताई कि ऐसा ऐसा हुआ, पूरी बात प्रदीप ने, माधुरी ने बता दी। फिर प्रदीप को उससे क्रॉस क्रॉस कराया गया, क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ, एक दूसरे को सामने बिठाकर बातों को देखा गया, उनके मोबाइल की लोकेशंस देखी गई, तो बात बिल्कुल सही निकली। तुरंत सुरेंद्र पाल सिंह को भी दबिश दे के उठा लिया गया। Pradeep son of Ramkrishna, resident of Mudiya Hulas, थाना बरखेला, पीलीभीत। सुरेंद्र पाल सिंह सन ऑफ सुबेग सिंह, मानपुर बिलसंडा, पीलीभीत। और माधुरी डॉटर ऑफ बाबूराम, कस्बा थाना भूता, बरेली। तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया और तीनों को जेल भेज दिया गया। जेल जाने के थोड़े दिन बाद ही सुरेंद्र पाल सिंह की जेल में ही मृत्यु हो गई। माधुरी और प्रदीप आज की तारीख में भी जेल में ही हैं। मुकदमे के विचारण यानी ट्रायल का इंतज़ार किया जा रहा है। आज बस इतना ही। कल फिर मैं रेंज के किसी ज़िले की एक दूसरी क्राइम की घटना के बारे में आपके सामने रूबरू होऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।